चंडी कोटला में कब्रिस्तान की चार दीवारी तोड़ने पर अल्पसंख्यक समाज में भारी रोष, पूर्व चेयरमैन विजय बंसल ने मौके पर पहुंचकर दिया समर्थन। चंडी मंदिर में हजरत बिलाल जामा मस्जिद के साथ 10 बीघा ज़मीन में सरकार द्वारा दशकों पहले निशानदेही करने के बाद दी गई ज़मीन में 100 साल से ज़्यादा समय पहले के निर्मित कब्रिस्तान की चार दीवारी गैरकानूनी रूप से तोड़ने पर अल्पसंख्यक समाज में भारी रोष है, जिसके चलते हरियाणा किसान कांग्रेस के वरिष्ठ उपाध्यक्ष विजय बंसल एडवोकेट ने राष्ट्रीय प्रवक्ता एनएसयूआई दीपांशु बंसल एडवोकेट सदरू खान आदि के साथ मौके पर पहुंचकर मुस्लिम समाज को समर्थन देते हुए नगर निगम प्रशासन द्वारा गैरकानूनी रूप से दीवार तोड़ने की कार्य की कड़ी निंदा की। तो इसके साथ ही कहा कि इस मामले को लेकर वह मुख्यमंत्री हरियाणा मनोहर लाल खट्टर एवं शहरी स्थानीय निकाय मंत्री कमल गुप्ता को अवगत करवाएंगे एवं दोषी अधिकारियों के विरुद्ध कार्रवाई अमल में लाने के लिए गुजारिश की जाएगी। इसके साथ ही माइनॉरिटी कमीशन को भी चिट्ठी भेजकर प्रशासन के गैर कानूनी कार्य से अवगत करवाएंगे। इसके साथ ही जमाबंदी समेत रेवेन्यू रिकॉर्ड में भी कब्रिस्तान के नाम ज़मीन है। पूर्व चेयरमैन विजय बंसल को अछरू खान, चौधरी दिलदार खान, मोहम्मद रफ़ीक, राजू खान, पूर्णचंद नंबरदार, दयाल सिंह, पूर्व सरपंच हेडर अली, मोहम्मद सखी, सदरू मोहम्मद आदि ने बताया कि नगर निगम प्रशासन ने बिना नोटिस के ही चार दीवारी तोड़, जबकि सौ साल से ज़्यादा समय से पहले का ये कब्रिस्तान बना हुआ है, जिसकी चार दीवारी भी पंचायत द्वारा सरकारी खर्चे पर करवाई गई थी। इसके साथ ही बताया गया कि जहां नगर निगम प्रशासन को चार दीवारी का रखरखाव करना चाहिए, वहां नगर निगम प्रशासन इसे तोड़ने का काम कर रहा है। उन्होंने कहा कि जबकि स्थानीय लोग अपनी निजी कमाई से लाखों रुपए खर्च करके इस कब्रिस्तान का रखरखाव करते नजर आ करते आ रहे हैं। पूर्व पूर्व चेयरमैन विजय बंसल ने अल्पसंख्यक समाज को अपना समर्थन देते हुए आश्वस्त किया कि माननीय न्यायालय में भी गैर नगर निगम प्रशासन की ओर से गैर कानूनी कार्य के खिलाफ लड़ाई लड़ी जाएगी, तो वहीं फिर हर मोर्चे पर आवाज़ बुलंद की जाएगी, जिससे दोषी अधिकारियों को सजा और अल्पसंख्यक समाज को इंसाफ मिल सके।